थर्टी फर्स्ट मार्च को disney+hotstar पर एक movie आई थी gaslight करके, starring sara ali khan, vikrant massey and chitrangada singh. करीब करीब एक घंटे पचास मिनट की ये movie है और पूरी movie में मैं यही सोचता रह गया कि इस movie का नाम gaslight क्यों रखा है, लेकिन मुझे समझ नहीं आया। पर movie ख़त्म होने के बाद जब मैंने गूगल किया तब पता चला कि gaslight का मतलब होता है manipulating someone using psychological method, और मैं इस movie को लालटेन समझ रहा था। ब्रीफ में कहे तो ये movie मुझे तो पसंद नहीं आई। अच्छा हुआ कि इस movie को थिएटर में ना रिलीज़ करके OTT पर ही सीधा रिलीज़ कर दिया, क्योंकि अगर थिएटर में रिलीज़ हुई होती तो ये बुरी तरह से पिट जाती। movie की स्टोरी या प्लॉट के बारे में बात करें तो वो थोड़ा सा अच्छा है, लेकिन उसको अच्छे से एग्जीक्यूट ना करने की वजह से movie कुछ खास अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई। कहने को तो ये एक हॉरर थ्रिलर है, लेकिन इसमें हॉरर जैसा कुछ है नहीं। हॉरर के नाम पर सिर्फ आठ दस जंप स्केयर्स दिए हैं, दैट्स इट। और हॉरर से ज़्यादा इसे एक मिस्ट्री थ्रिलर movie काउंट कर सकते हैं। movie शुरुआत के बीस पच्चीस मिनट से ही प्रेडिक्टेबल बन जाती है, लेकिन हाँ, movie में एक ट्विस्ट था जो मैं कैच नहीं कर सका और शायद आप लोगों में से भी मोस्टली कोई कैच नहीं कर पाएगा। लेकिन वो ट्विस्ट भी movie में कुछ खास इम्पैक्ट नहीं करता, क्योंकि तब तक movie पूरी हाथ से निकल चुकी होती है। और पूरी movie में जो सारे रात के सीन है उनको एक हल्का सा ग्रीनिश टोन दिया है। movie में जो चीज़ मुझे अच्छी लगी वो है vikrant massay का परफॉर्मेंस। पूरी हसीन दिलरुबा वाली वाइब आ गई थी उनकी परफॉर्मेंस से। और हाँ, सच में काफ़ी अंडररेटेड एक्टर है वो इंडस्ट्री में। chitrangada singh ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, जो कैरेक्टर को चाहा था वो उन्होंने डिलीवर किया है। लेकिन sara ali khan का परफॉर्मेंस उतना कुछ खास था नहीं, एक काम चलाऊ परफॉर्मेंस जितना ही था। movie छोटी होने के कारण भी शुरू से थोड़ी स्लो लगती है, जिससे कभी-कभी movie को बंद करने का भी मन हो जाता है। और movie जैसे जैसे आगे बढ़ती है वैसे वैसे वो ऑडियंस को एंगेज नहीं कर पाती, again because of poor writing and execution. So at the end आप इस movie को ईजिली स्किप कर सकते हैं और अपने दो घंटे बचा सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी। और इसी के साथ इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल filmyvert को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.